आज की recipe जे दूधहरी जो की चावल गूड से बनता है और दूढ में डिप किया जाता है और ये जारगन का famous recipe है जो कि बहुत टिस्टी लगता है मिठाई के बराबर और festival में खाय जाने वाले मिठाई है सब को तल के दूद में अच्छे से उबाला जाता है बहुत टेश्टी लगता है आप दूसरे मिठाई भूल जाएएगा येकिन मानिए बहुत अच्छा लगता है तो अब पूरा रेसिपी अच्छे से देखिएगा तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो हेलो एवरिवन स्वागत है आपका हमारे चैनल पर मैं हूँ प्रगती जो लोग नए है पर लिए सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा आज जो लोग सब्सक्राइब कर चुक है थैंकियो सो मच तो सबसे पहले चावल को हम भीगो के रखना है कुछ दिर के लिए और इस त चावल लिए है तो देड़ लिटर दूद लीजिएगा जब दूद में अच्छे से उबाल आने लग जाएगा तो फिर हम चावल को डाल देंगे यह नया चावल है बहुत टेश्टी रखता है इसका महक बहुत अच्छा आता है घर का है आप लोग बाजार का भी ले सकते क कोई दिकत नहीं है इसको अच्छे से चलाते रहना है बीच-बीच में वरना जो चावल है ना वो नीचे बैठ जाएगा तो जलने का डर रहता है देखिया कितने अच्छे से चावल दूद को सोक कर लिया है तो अब इस स्टेज पे हमको गूर डालना है आप लोग चावल तो चीनी से भी बना सकते हैं चीनी से भी बनता है और हम चावल को पूरी तरह से नहीं पकाना है अंदर में हलका से चावल आपको फील हो उतना पक गूर डालेंगे और चलाएंगे एक ही बार गूर डालने तक नहीं छोड़ सकते हैं वरना नीचे बैठने लग जाता है अब बहुत जल्दी गूर पिखल जाता है फिर बचा हुआ गूर और डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा गूर डालने के बाद ध्यान रखेगा कि आपका लो रहेगा फ्लेम लो टू मीडियम मतलब मीडियम से कम ही रखेगा और देखिए गूर कितने अच्छे से पिखल गया है और सारा चावल जो है दूद को अच्छे से सोक कर लिया है अभी हलका हलका दूद दूद टाइप से लग रहा है थोड़ा सा और चलाना होगा देखिए हलका इस्टीकी हो जाएगा हलका चावल जैसा रहेगा देखिए तो आपको हलका चावल चावल जैसे रहेगा तो आपको गैस को फ्लिम आफ करके छोड़ देना कुछ दिर के लिए और इस तरह जो मैसर होता है ना पेटेटो मैसर उससे आप कर सकते हैं यह हम दिखा रहे हैं ऐसे जारखन का जो पारमपरी तरीका है वो सिलवट्टा लोड़ा पे है उस बढ़ना सिलवट्ट पर बनता है ऐसे में थोड़ा महना ज़्यादा लगेगा ऐसे करने में हाथ में थोड़ा सा प्रेसर बनता है तो अब हम सिलवट्ट में ही पीषेंगे सारा को अध्यान से पीश आ जाता है बहुत अच्छे से देखिए हलका चावल चावल जैसा दीख रहा है पीशने के बाद आपका ऐसा हो जाएगा तो अब क्या करना है जब सारा पीश जाएगा उसके बाद ऐसे हाथ में तेल को ले लिजेगा तेल को लेके पेड़ा के जैसे हाथ में तेल लेके गोल-गोल-गोल करके दबा दीजेगा मेरी शासमा में बहुत टेश्टी बनाती है ये घर पर बहुत अच्छा लगता है बनाने में है घी में तलख ओिए वे झिए ना वह घी में तलता है घी में इसका स्वात बहुत अच्छा आता ऐसे आप रिफाइन ओई में तल सकते कोई दिकत नहीं है दिकनरह निए गीं कोण अच्छा स्वाद आता यह तो ऑलिव उईल में जो आप तेल लेना चाहे घी है तो घी में ही तलिएगा और हां ध्यान से क्योंकि नहीं यह बहुत तूटता है इसलिए अराम से आप पहले सिखने दे दीजिएगा अच्छे से उसके बाद ही तिन-चार मिनट के बाद ही पलटना है आपको चलाते नहीं रहना डाल के छोड़ देना वरना यह लाग गया थे चार से पास पाच से छे डालिएगा तो अच्छे से हो गया है गोल्डेन ब्राउन होना है बस तो सारे को निकाल लेंगे दीरे-दीरे करके दो-दो करके तेल का भी जो फ्लेम रहेगा वो लोटो मीडियम ही रहेगा हाई में नहीं तलिएगा ज्यादा देखिए कलर ऐसा आएगा वह पुआ भी बना है थे ना तो पुआ भी बना हुआ है पुआ अगर रेशिपी सेयर किये हुए अपने चैनल पर दो-दो बार अगर नहीं देख को अगर दूद्ध हलका से उबल के मतलब थोड़ा तिक टाइप से हो जाता है ना हलका कम हो जाता है तो ही अच्छा लगता है कि जितना अच्छा दूद्ध उबला हुआ रहेगा उतना अच्छा आपका टेस्ट आएगा दुधोरी में कि तो अब हम चीनी डालेंगे अच्छे से दूद्ध जब उबल जाएगा तब चीनी डालियेगा वरना अगर अच्छे से दूद्ध उबला वह नहीं रहेगा चीनी डाल दीजेगा तो फटने का चांस इस रहता है हमें कटोरा चीनी लिए हैं आप लोग अपने स्वाद अनुसाल ले सकते हैं जितना आप लोग मीठा खाए और इसके जगा में गूड भी डाल सकते हैं अब देखिए उबल उबल के कितना कम हो गया है तो अब दुधोरी जो है और हाँ याद रखेंगक तुधोरी गरम आपको दूध में डालना मरना सारा तोट जाएगा दुधोरी एकदम पूरी तरह से थंडा हो करना चाहिए उसके बाद आपको दूद में इस तरह डालना है और उबला हुआ दूद में डालाएगा कि अगर को डाल देंगे हम और हलके हाँ से चलाईएगा एकदम हलका हाँ से चलाना और नट तूटेगा दिरे दिरे करके सारा जो दूदोरी है न वो दूद को अब्जॉब कर लेगा और घर का बना हुआ मिठाई बहुत अच्छा लगता है एकदम कम समय में बनने वाला है अब बहुत अच्छा स्वाद आता है आप लोग भी जरूर बनाईएगा डालने के बाद थोड़ा देर मतलब उबाल आ जाएगा बस फ्लेम कॉफ कर देना ज्यादा देर तक डाल के उबालते नहीं रहना है तो जरूर आप लोग बनाके इंजॉई कीजिएगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग वीडियो